हेलो गाइस, स्वागत है फिर से आपका हमारे चैनल में। दोस्तों यहाँ पर आईसीआर का एग्जाम एक दिन का खत्म हो चुका है। अब इसमें एक चीज़ निकल कर सामने आई कि जो जनगणना 2011 है ना, उससे रिलेटेड लगभग तीन से चार क्वेश्चन आपको हर शिफ्ट में देखने को मिल रहे हैं। तो आने वाले समय में अगर आप जनगणना पढ़ के जाते हैं तो आपका निश्चित रूप से तीन चार नंबर पक्का हो जाएगा। तो उसी की सीरीज़ में यहाँ पर हम प्रैक्टिस कर लेते हैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों की। तो उससे पहले वीडियो पसंद है लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले की बात कर लेते हैं। देखिए 2021 की जनगणना होनी है ना, अभी इसकी रिपोर्ट जो है वो 2023 के लास्ट तक आनी थी। अब देखिएगा दस हर हर दस साल बाद जनगणना होती है। पिछली हुई थी 2011 में, इस बार 2021 में हो रही है, ठीक है। तो इस बार की जो थीम है वो क्या रखी गई है, तो इस बार की जो थीम रखी गई है वो है जन भागीदारी से जन कल्याण, ठीक है। जन भागीदारी से जन कल्याण इस बार की थीम रखी गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले में कहा गया है कि जननांकी संक्रमण सिद्धांत जो बेसिकली जिसको हम डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी को प्रतिपादित किसने किया था, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसको प्रतिपादित किया था एफ डब्ल्यू नोटीस्टीन ने, ठीक है। एफ डब्ल्यू नोटीस्टीन ने इसको प्रतिपादित किया था डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी को। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले में कहा गया भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना सबसे पहले कब हुई थी, ठीक है। अंग्रेजों के समय में जो प्रथम जनगणना होती है वो होती है लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, ठीक है। कब होती है? लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले में कहा गया जनसंख्या के आयु लिंग संगठन को निरूपित करने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है, ठीक है। जनगणना के आयु लिंग को निरूपित करने की जो सर्वोत्तम विधि है वो होती है पिरामिड आरेख, ठीक है। वो कौन सी होती है? पिरामिड आरेख। सारे के सारे क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा, इतने शिफ्ट में क्वेश्चन बनना है तो सब आसान थोड़ी आएगा, कठिन भी आएगा। कहा गया किस धार्मिक समूह का सर्वाधिक भाग जो है वो नगरीय है, ठीक है। कौन सा एक धार्मिक समूह है जिसका सबसे ज़्यादा भाग जो है वो नगरीय क्षेत्र में आता है? तो जैन जो है ना ये सबसे ज़्यादा नगरों में रहते हैं, गांव में ये बहुत कम निवास करते हैं। अगला क्वेश्चन है, समान जनसंख्या दर्शाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है, ठीक है। समान जनसंख्या दर्शाती है जो रेखा उसको क्या कहते हैं? उसको कहा जाता है आइसोपाइविनिक, ठीक है। उसको क्या कहते हैं? आइसोपाइविनिक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर यहाँ पर कहाँ की रही है, ठीक है। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर कहाँ की रही है? तो याद रखेंगे ये नागालैंड की रही है। यहाँ पे निगेटिव रही थी, ठीक है, नागालैंड की रही है, ये निगेटिव जनसंख्या रही थी। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कहाँ पे निगेटिव जनसंख्या दर रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बजट 2021-22 में देश की पहली डिजिटल जनगणना है तो कितनी धनराशि आवंटित करी गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर 2021-22 की बात कर लेते हैं तो इसमें जो बजट बना था जनगणना के लिए वो बना था तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़, ठीक है, तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में महिला पुरुष अनुपात एक हज़ार से अधिक है? ठीक है, महिला पुरुष अनुपात जो है वो एक हज़ार से भी अधिक है, तो वो कौन सा हो जाएगा? केरला हो जाएगा। ठीक है, हाल ही के डाटा के हिसाब से तो कई और राज्य भी हो गए जहाँ पर एक हज़ार से अधिक है, लेकिन अब ही जो 2011 के हिसाब से वो केरला होगा। अगला क्वेश्चन है, जनांकिक संक्रमण सिद्धांत के अनुसार भारतीय जनसंख्या जो है वो किस तरफ दर्शाती है? ठीक है, तो वो होती है यहाँ पर आपका थर्ड अवस्था की ओर है इस समय, जनांकी संक्रमण सिद्धांत के हिसाब से अगर देखें किस थर्ड अवस्था की ओर है। अगला क्वेश्चन है, ऑप्टिमम पॉपुलेशन थ्योरी के प्रवर्तक कौन? सारे क्वेश्चन करेंगे, टेंशन मत लीजिएगा। ऑप्टिमम ऑप्टिमम पॉपुलेशन थ्योरी के जो प्रवर्तक हैं वो हैं डॉल्टन। ठीक है, डॉल्टन इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश में महिलाओं की साक्षरता दर सबसे अधिक है? ठीक है, महिलाओं की साक्षरता दर जो सबसे अधिक रही है वो कहाँ पर रही है? तो याद रखेंगे लक्षद्वीप इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, लक्षद्वीप। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ष के दौरान संशोधित जन्म दर को दर्शाता है? ठीक है, एक वर्ष के दौरान संशोधित जन्म दर को दर्शाता है वो कौन दर्शाता है? प्रति एक हज़ार व्यक्तियों पर जन्मे शिशुओं की संख्या। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित राज्यों में किसमें अनुसूचित जातियों का परसेंटेज जो है वो अनुपात में सर्वाधिक है? ठीक है, अनुसूचित जाति जो है ना सबसे ज़्यादा कहाँ पर है परसेंटेज के मामले में, वो है कहाँ पे? पंजाब में। ठीक है, पंजाब में जो है सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति है परसेंटेज के मामले में। अगला क्वेश्चन है, कहा गया जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन से हैं? अब जनसंख्या वितरण को जो प्रभावित करते हैं वो कारक कौन से हो जाएंगे? वो होगा एक तो जलवायु, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। जलवायु जो है ना जो आपके जनसंख्या वितरण को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या जनगणना 2011 और 2001 की तुलना में साक्षरता दर में कितने परसेंट की वृद्धि हुई है? ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कितने परसेंट की वृद्धि हुई है जो यहाँ पे लिटरेसी रेट है उसमें, तो वही कितनी 8.2 की। ठीक है, 8.2 की। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? जहाँ पे सबसे कम लिंगानुपात रहा है तो वो कौन सा हो जाएगा? हरियाणा हो जाएगा। ठीक है, हरियाणा इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो इसमें कहा गया है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का औसत जनसंख्या घनत्व जो है प्रति वर्ग किलोमीटर वो कितना है? ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा? तो बहुत ही आसान है, तीन सौ बयासी। ठीक है, कितना है? तीन सौ बयासी है इसका औसत घनत्व है। ठीक है, सबसे ज़्यादा घनत्व कहाँ का है? बिहार का है। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहा गया है कि 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या का सर्वाधिक परसेंट भारत के किस राज्य में है? ग्रामीण जनसंख्या जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पर रहती है वो आ, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। ठीक, हिमाचल प्रदेश जो है ना वहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रामीण पाए जाते हैं पूरे भारत के अगर राज्यों की बात करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश पूछा गया है। ठीक है, अगर यहाँ पे पूछता ना कि राज्य कौन सा है तो राज्य में बिहार हो जाता, लेकिन केंद्र शासित में पूछा है तो कौन सा हो जाएगा? दिल्ली हो जाएगा। ठीक है, दिल्ली जो है ये सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी रखता है केंद्र शासित प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, कहा गया योजना आयोग द्वारा वर्ष 2011-12 में कितने राज्यों के साक्षरता दर में पचासी परसेंट से ऊपर करने का लक्ष्य रखा गया था, जिसे जनगणना 2011 के अनुसार प्राप्त कर लिया गया है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 2011 में प्राप्त किया गया है कितने ऐसे यहाँ पर वो जो थे राज्य थे। ठीक है, तो टोटल यहाँ पर 10 राज्य थे जिसमें रखा गया था लक्ष्य कि पचासी परसेंट से ऊपर हमको यहाँ पर रखना है साक्षरता रेट यानी कि लिटरेसी रेट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अधोलिखित में महिला साक्षरता का न्यूनतम परसेंट कहाँ पर मिला है? ठीक है, अब न्यूनतम परसेंटेज कहाँ पे है महिला साक्षरता का, वो है यहाँ पर आपका कहाँ पे, बिहार में। ठीक है, कहाँ पे है, बिहार में। ठीक है, सबसे कम लिंगानुपात कहाँ, वो राजस्थान में था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारत किस वर्ष को भारतीय जनसंख्या के इतिहास के महान विभाजक वर्ष के रूप में जाना जाता है? अब महान विभाजक के रूप में किसे जाना जाता है, तो सभी लोग जानते हैं, वो हो जाएगा 1921। अगला क्वेश्चन है, भारत में उच्च शिशु मृत्यु दर जो है संबंधित है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? ठीक है, अब शिशु मृत्यु दर जो है ना 2011 के हिसाब से सबसे ज़्यादा जो थी वहाँ पे मध्य प्रदेश में थी। ठीक है, कहाँ पे, मध्य प्रदेश में थी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, 2011 की जनगणना के अनुसार एक व्यक्ति प्रति किलोमीटर जन घनत्व वाला एक देश का मात्र जिला कौन सा है? ठीक है, एक बार फिर से पढ़ते हैं, प्रति किलोमीटर जनघनत्व वाला देश का एकमात्र जिला कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका दिबांग घाटी जो अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, दिबांग घाटी जो अरुणाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय औसत की तुलना में साक्षरता दर जो है सबसे कम है? ठीक है, साक्षरता दर यहाँ पे सबसे कम है, राष्ट्रीय तुलना की बात करें मतलब क्या है, किस राज्य में राष्ट्रीय जो औसत है ना, बेसिकली जहाँ पे देखिए एक औसत निकाला जाता है, एवरेज निकाला जाता है, जैसे पूरा कह रहा है इंडिया का इतना एवरेज है लिटरेसी रेट, उससे भी कम है वो है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, वो है आंध्र प्रदेश में। मान लीजिए जो टोटल इंडिया का है उससे भी कम यहाँ पर है आंध्र प्रदेश का। अगला क्वेश्चन है, भारत में डेमोग्राफिक डिवाइडेंट वाले देश के रूप में की जाती है। ठीक है, भारत की गिनती जो है क्या है, डेमोग्राफिक डिवाइडेंट है उसमें करी जाती है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि क्योंकि यहाँ पर 15 से चौंसठ वर्ष से कम आयु वर्ग की जनसंख्या सबसे अधिक है। ठीक है, 15 वर्ष से लेकर चौंसठ वर्ष से कम आयु वर्ग की जनसंख्या सबसे अधिक है। ठीक है, मतलब क्या है, 15 से चौंसठ वर्ष की जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग हैं, सबसे ज़्यादा युवा वाला देश कौन सा है, अपना भारत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें भारत की जनगणना 2011 में अनुसूचित जनजाति के लोगों की संख्या सर्वाधिक अंकित की गई है? ठीक है, अब सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति कहाँ रहती है, मध्य प्रदेश में रहती है। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में एक कांड हुआ है, आप सभी लोग जानते हैं, आदिवासी के साथ ही हुआ था, प्रवेश शुक्ला वाला। अगला क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या घनत्व जो है वो क्या हो रहा है, उससे क्या फ़र्क पड़ा है। तो जनसंख्या घनत्व है वो समझें लगातार वो बढ़ रहा है, ठीक है, लगातार जनसंख्या घनत्व बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है, जनसंख्या बढ़ेगी जनसंख्या घनत्व तो बढ़ेगा ही। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश में आबादी का घनत्व सबसे कम है? अब कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ पर सबसे कम घनत्व है आबादी का, ठीक है, तो वो कौन सा हो जाएगा? अंडमान निकोबार। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, वर्ष 2001 की तुलना में 2011 में दो जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग के लिंगानुपात में कितनी कमी आई है, ठीक है। 2011 से अगर 2001 में कंपेयर करें तो जीरो से छः वर्ष मतलब छः वर्ष तक के बच्चों के लिंगानुपात में कितने की कमी आई है टोटल, ये पूछा गया, तो टोटल आठ की कमी आई है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर का अंतराल कितना है? पुरुष और महिला दोनों की साक्षरता रेट जो है ना उसका डिफरेंस कितना है, तो उसका डिफरेंस कितना है? सोलह पॉइंट तीस परसेंट का है, ठीक है। कितना है डिफरेंस पुरुष और महिला में? वो है सोलह पॉइंट तीस परसेंट का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगले में कहा गया जनसंख्या के पिरामिड में कौन सा समूह आश्रित आबादी के रूप में जाना जाता है? अब आश्रित आबादी के रूप में कौन सा समूह जाना जाएगा? तो वो होता है समूह आपका चौ-, जीरो से चौदह वर्ष वाला, ठीक है। जीरो से चौदह वर्ष का आयु समूह जो है ये आश्रित आबादी है। आश्रित का मतलब क्या है? दूसरों पर निर्भर एक तरीके से कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो वर्किंग पॉपुलेशन मानी जाती है वो आपकी पंद्रह साल से उनसठ वर्ष के बीच में मानी जाती है अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक्स। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है, ठीक है। अब साक्षरता जो दर है ना उसकी गण-, गणना करी जाती है कितने से कितने साल में, तो सात वर्ष की उम्र के ऊपर के जितने भी लोग हैं ना उसको यहाँ पर लिटरेसी रेट के लिए शामिल किया जाता है। अब भारत के हिसाब से अगर आप अपना नाम लिख लेते हैं तो आप साक्षर कहलाते हैं, ठीक है, साक्षर कहलाएंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, इसमें कहा गया जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन है? अब 2011 की ही जनगणना के हिसाब से हम बता रहे हैं, तो जो सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला यहाँ पर, आ, जिला है वो कहाँ पर है? केरल में नहीं है, बिल्कुल नहीं है, आइजोल है, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार आइजोल है। अभी करंट में कोई और चल रहा है उसकी आप ध्यान मत दीजिएगा। वर्तमान में भारत की जनसंख्या वृद्धि निम्न में से किस दौर से गुजर रही है? अब जनसंख्या वृद्धि है जो वो किस दौर से गुजर रही है, तो देखिए निश्चित रूप से गिरने की प्रवृत्ति के साथ उच्च वृद्धि दर है, ठीक है, निश्चित रूप से कम हो रही है लेकिन उच्च तो बहुत ही है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर नंबर वन हो चुके हैं चीन को पीछे छोड़कर, ठीक है, नंबर वन का टैग हम लोग के पास है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने अपना मृत्यु गणना की शुरुआत करी है? ठीक है, जैसे मृत्यु की गणना भी करी जा रही है, जैसे क्या जन्म की जन्म वाली होती है ना तरीके से मरने वालों की भी जनगणना हो रही है, तो होती है यहाँ पे कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप को एक दीर्घ कालावधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को क्या कहते हैं?
तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसको कहते क्या हैं, वो कहते हैं जननांकी संक्रमण कहा जाता है, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, जननांकी संक्रमण। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या दस की वृद्धि कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार अगर देखें तो भारत की जनसंख्या की दस की वृद्धि की दर कितनी रही है, वो यहाँ पर टोटल रही है कितनी, वो रही है सत्रह पॉइंट सत्तर परसेंट, ठीक है, सत्रह पॉइंट सत्तर परसेंट, ठीक है। थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर बी है। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि जन्म एवं मृत्यु दर समान है अतः बाह्य प्रव्रजन नहीं होता तो जनसंख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो इसे क्या कहा जाता है, ठीक है। तो इसको कहते क्या है, जनसंख्या की स्थिरता कहते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, जनसंख्या की स्थिरता। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि भारत में निम्नलिखित में से राज्यों में से कौन सा एक लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है, ठीक है। जहाँ का लिंगानुपात जो है ना वो राष्ट्रीय औसत से भी अधिक है, तो ये कहाँ पर है, तो ये राज्य है आपका झारखंड, ठीक है, झारखंड इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत एक लक्ष्य था 2045 तक जनसंख्या में स्थिरता प्राप्त कर ली जाएगी, तो यह लक्षित वर्ष रखा गया था, यह कितना रखा गया था, तो देखिएगा इस लक्षित वर्ष को रखा गया 2070 में, ठीक है, 2070 रखा गया इसका। अगला क्वेश्चन यहाँ पर जिसमें कहा गया वर्ष 2011 की जनगणना के संबंधित धार आंकड़ों के अनुसार भारत में किस समुदाय में सबसे कम लिंगानुपात है। अब कौन सा समुदाय है जहाँ पर सबसे कम लिंगानुपात है, तो ये हो जाएगा सिख। सिख जो है ना यहाँ पे सबसे कम लिंगानुपात है। लिंगानुपात का मतलब कहता है पुरुषों के प्रति महिलाएं, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है ग्यारह में, भारत की जनगणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श वाक्य उपयोग किया गया था। अब ग्यारह की जनगणना के लिए आदर्श वाक्य कौन सा रखा गया था, वो रखा गया था our census our future, ठीक है, our census our future. अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कहा गया जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जो टीएफआर कितनी है, यानी कि सकल प्रजनन रेट जो है वो कितना है, तो प्रजनन रेट जो है भारत का है वो कितना है, 2.4, ठीक है, इसको याद रखेंगे। प्रजनन दर जो है भारत की वो है 2.4, इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है भारत में अर्बनाइजेशन से है, ठीक है, भारत में नगरीकरण से है क्या चीज़, ठीक है, नगरीकरण से क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, तो इसमें यह हो रहा है कि जन्म और मृत्यु दर दोनों घट रही हैं, ठीक है, <clears throat> जन्म और मृत्यु दर जो दोनों है वो घट रही हैं भारत में जो नगरीकरण हो रहा है। अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में नगरीय जनसंख्या का देश में कुल जनसंख्या का परसेंटेज कितना है, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार अगर देखें तो भारत में जो नगरीय जनसंख्या का देश की कुल जनसंख्या का कितना परसेंट है, तो वो है यहाँ पे 31.2%, ठीक है, इतना नगरीय यहाँ पे जनसंख्या है भारत में। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य साक्षरता दर एवं नगरीकरण के स्तर में भारत में द्वितीय स्थान पर है, ठीक है। अब द्वितीय स्थान पर कौन सा हो जाएगा, तो ये होगा यहाँ पे मिजोरम। पहले पे कौन होगा, पहले पे तो महाराष्ट्र होगा, ठीक है, मिजोरम इसका करेक्ट आंसर है।
अगले में देखें तो कहा माल्थस के अनुसार जनसंख्या नियंत्रण का सर्वाधिक प्रभावकारी उपाय निम्नलिखित में से कौन सा है, ठीक है। तो जनसंख्या नियंत्रण का जो सर्वाधिक उपाय है ना वो कौन सा हो जाएगा, वो जन्म नियंत्रण पे होगा। कौन सा जन्म नियंत्रण यानी बर्थ कंट्रोल कर लिया जाए तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रभावकारी उपाय रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का परसेंटेज जो है न्यूनतम था, ठीक है। नगरीय जनसंख्या का परसेंटेज जो है वो न्यूनतम है, तो वो कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के आधार पर निम्नलिखित राज्यों को उनके नगरीकरण के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, दिए गए कूट से सही उत्तर मिलाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखना क्या है, थोड़ा सा और चलते हैं। तो यहाँ पे अवरोही क्रम मतलब क्या है, सबसे ज़्यादा से नीचे आना है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा यहाँ पर जो है, सबसे पहले क्या होगा आपका तीसरा हो जाएगा आंध्र प्रदेश हो जाएगा, फिर यहाँ पे जब पश्चिम बंगाल, फिर महाराष्ट्र होगा, फिर यहाँ पे आपका गुजरात होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे बी एकदम सही हो जाएगा, बी वाला। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं कि वर्ष 2011 की जनगणना के पश्चात अनुसार महाराष्ट्र में नगरीय जनसंख्या सर्वाधिक है एवं उसके पश्चात को नगरीय जनसंख्या जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, वो महाराष्ट्र में है, लेकिन उसके बाद कौन कौन सा है, उसके बाद उत्तर प्रदेश है और फिर तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश है फिर तमिलनाडु। फिर क्या कहते हैं, भारत का सर्वाधिक नगरीय का परसेंटेज वाला राज्य कौन सा, सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज है नगरीकृत में वो कौन सी है, गोवा हो जाएगा, ठीक है। गोवा में सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो शहरी लोग रहते हैं, नगरीकरण सबसे ज़्यादा वहाँ पे है, अर्बनाइजेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है नगरीकरण जो है ना अर्बनाइजेशन की दृष्टि से भारत है, ठीक है। भारत जो है कौन से नंबर पे है, तो वह है मध्यम निम्न नगरीकृत देश है, ठीक है। मध्यम में है यानी कि मिडिल क्लास में ही है, मध्यम निम्न नगरीकृत देश है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है किस केंद्र शासित राज्य में न्यूनतम नगरीय जनसंख्या निवास करती है, ठीक है। किस केंद्र शासित राज्य में न्यूनतम नगरीय जनसंख्या निवास करती है, तो वो हो जाएगा कहाँ पे, लक्षद्वीप, ठीक है। सबसे कम नगरीय जनसंख्या निवास करती है लक्षद्वीप में। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस राज्य में वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार 10 लाख प्लस के नगरीय समूह नहीं। अब 10 लाख प्लस के जो नगर है ना वो नहीं है, कहाँ पर नहीं है, उड़ीसा में नहीं है, ठीक है, उड़ीसा में नहीं है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे तो कहते क्या है कि भारत की वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगरीय युग्मों में के लिए दर्शित हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर क्या होगा, वो होगा मुंबई और दिल्ली। यहाँ पे सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या आपको देखने मिलती है, क्या, मुंबई और दिल्ली। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनघनत्व वाला प्रदेश कौन, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ पे है, वो हो जाएगी आपके बिहार में, ठीक है, बिहार इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं भारत में सबसे ज़्यादा यहाँ पे वरिष्ठ आयु निर्भरता अनुपात कहाँ पे है। वरिष्ठ आयु मतलब क्या है, जो एजेड लोग सबसे ज़्यादा कहाँ पे हैं, मतलब वो रेशियो पूछा है तो कितना है? चौदह पॉइंट दो परसेंट, ठीक है, चौदह पॉइंट दो परसेंट। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कहा किसने कहा है कि अनुकूलतम जनसंख्या वह है जो प्रति व्यक्ति अधिकतम आय प्रदान करती है, ठीक है। किसके द्वारा यह कथन कहा गया था कि अनुकूलतम जनसंख्या वह है जो सर्वाधिक प्रति व्यक्ति अधिकतम आय देती है, वो एडवर्ड वीट ने कहा था। किसने कहा था? एडवर्ड वीट ने। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि 2011 की जनगणना में निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या में कमी आई है? तो वो है नागालैंड हो जाएगा, जहाँ पे निगेटिव जनसंख्या देखने को मिली थी। कहाँ पे कितनी निगेटिव जनसंख्या देखने को मिली थी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन देखेंगे।